Welcome to amazing facts collection. दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि हरी मिर्ची इतनी तीखी क्यों होती है? आइए हम जानते हैं। खाना बनाने के लिए जिस मसालों का इस्तेमाल किया जाता है उनमें मिर्च ज़रूर शामिल होती है। मिर्च का इस्तेमाल साबुत और पाउडर दोनों रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा हरी मिर्च भी खाने की स्वाद बढ़ाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। मिर्च लाल हो या हरी, उनमें एक बात ज़रूर कॉमन होता है कि उसमें तीखापन ज़रूर होता है। भारत में लोग तीखा खाने के शौकीन हैं, इसलिए यहाँ खाने में तमाम व्यंजनों में मिर्ची का इस्तेमाल किया जाता है। सही बात है कि खाने में ज़्यादा मिर्ची होने से खाने का स्वाद बिगड़ जाता है, लेकिन मिर्ची के बिना भी खाने का स्वाद बिगड़ जाता है। दरअसल मिर्च में कैप्साइसिन नामक कंपाउंड होता है जो इसके बीज वाले हिस्से में होता है और इसे तीखा बनाता है। जब हम मिर्ची को खाते हैं तो कैप्साइसिन जीभ और त्वचा पर पाई जाने वाली नसों पर असर छोड़ता है और खून में सब्सटेंस पी नामक केमिकल रिलीज करता है, जो दिमाग में जलन और गर्मी का सिग्नल देता है। मिर्च लगने के बाद लोग खूब सारा पानी पीते हैं और अगर स्किन पर मिर्च की जलन है तो भी पानी में हाथ डालकर रखते हैं, लेकिन जब तक पानी पीते हैं तब तक राहत रहती है, लेकिन इसके बाद फिर से जलन का एहसास होने लगता है, यानी पानी से जलन शांत नहीं होता है। इसका कारण यह है कि कैप्साइसिन नामक कंपाउंड पानी में घुलनशील नहीं होता है। जलन को शांत करने के लिए दूध, दही, शहद या शक्कर का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, आपको पता है हरी मिर्च स्वाद और सेहत दोनों के लिए अच्छा है। हरी मिर्च में ऐसा बहुत सारे गुण पाए जाते हैं जो डायबिटीज़ और वज़न को कंट्रोल करने में फ़ायदेमंद होते हैं। हरी मिर्च में कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि vitamin A, B six, vitamin C, iron, copper, potassium, protein और कार्बोहाइड्रेट भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों, आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।